सामाने लोगों को भी भगवान मिले हैं निर्मलता के कारण, मन की पवित्रता के कारण यह हमारे राधे शाम शिवपुरी से आये हैं मद्ध प्रदेश में हैं शिवपुरी और उत्तर प्रदेश में हैं जहांसी जहांसी और शियुपुरी के बीच में करहरा एक जगा है करहरा और उस गाउं से गली से अंदर निकलो तो रास्ते में बिहारी जी का मंदिर है प्रामाने के बात बता रहा है बिहारी जी का मंदिर अभी भी है बिहारी जी के मंदिर के ठीक बगल में एक मकान है जो जिर्जीर्न हो गया है एक मात्माने महांत जी से पूचा कि इसकी कफा क्या है तो उन्होंने अपनी पीडियों पहले वाली इस बात बतायी यह बात उन दिनों की है जब बिहारी जी के महांत थे श्री रजवदास जी महाराज और जो यह मकान टूटा फूटा पड़ा है यहां एक दुकान होती थी यहां रहती थी एक गहोई वह्ष जाती की महिला अकेली थी परिवार में कोई नहीं बचा था लेकिन उपुरानी आदद पकोड़ियां बनावे तले और बीचे लोग कैदे से क्या करना पर मकान भी रुपिया भी और रोज बेवपार भी एक दिन उसने रात तरी को सपना देखा सपने में देखा कि मैं मर चुकी हूँ मेरी सारी संपत्ती लोग लूट लूट के ले जा रहे हैं उसको लगा सबेरे जागने पर के कहीं ऐसा ही ना हो क्योंकि मेरे कोई है नहीं और मेरे बाद भी कोई नहीं तो लोग लूट रहें ये तो ठीक नहीं तो उसने गहोई वहशे के लोगों से सलाह करके अपनी पूरी की पूरी संपत्ती स्री बिहारी जी के नाम कर दे और दुकानदारी छोड़ दे भगवान के मंदिर में रहने लगी श्री कृष्ण गोविंद हरे मुराले जो हाथ बेसन में सने रहते थे वो ताली बजाते जो आखें ग्रहकों की पृतिक्षा करती वे आखें भगवान श्री कृष्ण को देखती बिहारी जी को देखती जिन्दगी बदाल गई महांत nights जी मितब्र यही थे वो ऐसी बहुत हात बंद करके रक है एक दिन देखा तो दूद पी रही थी वो शाम को महांत जी ने दूद दिया गिलास में तो दूद पी रही थी उने कुट कुट मैं महांत जी मुले तो कुट कुटाती क्या है ये दूद में मुले महारा जाओ पई इसमें मेवा जादा डाल देते हो महांत ने सुच आ हम मेवा डाल हम चीनी डाल देते हैं यही बहुत है मेवा माथा थनका दूसरे दिन देखा हूँ दो पहर को दाल परोट सी गई तो दाल में घी तहरता दिखाई दे महात ममली यह कहां से आया महाराज आ पई तो लाते हो दाल में घी उनको लगा ठाली में घी हो पहले से होना हम तो डालते ही नहीं अब महाराज घी बढ़ता जाए दाल में रोज मेवा वड़ते जरे जाए एक दिन महंत जी जब आरती करे थे उन्हें देखा कि भगवान भिहारी जी के जो बागा उन्होंने पहना उसकी बाँपर आगे घी लगा रही सोचा आरती और अगेरा से लग गया होगा दो कर दूसरा बस्त बदल दिया लेकिन दूसरे दिन देखा भगवान के दौनों कर कमल घी में सने अरे येन की हाथ में घी कैसे लगा अब समझे गए उस देवी को सब भक्तिन को बोलते थे मंदिर में रह रही थे महात्मा ने कहा ये भक्तिन को यही देते है घी भरबार के तो उन्होंने भगवान से प्रार्थना की महंत जी ने कि द्वापर के छलिया अवलों तेरी यह छैल पने की छचोरी न छुटी काउँ को काम बने बिगरे ब्रिजराज तेरी बर जोरी न छुटी और ग्वाल सिंहासन पे पुजिके भायों ठाकर हूँ पे ठगोरी न छुटी आज यही बिनमोकर जोर ब्रिजराज तेरी यह छोरी न छुटी तुमारी यह छोरी की आद़त कही नहीं अरे मैं इसलिए थोड़े ही करता हूँ कि किसी को न दूँ लेकिन चीज रहेगी तो मौकर पर काम आएगी महात्मा आएगे जमात आएगे खिलाएगे पिलाएगे अब रोज खर्च कर लो तो इसलिए मैं करता हूँ इसलिए आप ऐसा न तरो आप भक्तिन का पक्षमत बहुत पर विहार ही जीत वह विहार ही जीत कुछ नहीं बोलें सुनते रहें लेकिन भक्तिन के लिए उसी तरह गही उसी तरह मेवा महंत जीत जो जमा करके रखें बेखाली होने लगे अज भग्वान ने भी प्रार्थना नहीं सुनी तो महंत जी को भग्वान पर ही क्रोध आगिया भक्तिन पर तो आए ही क्रोध उन्होंने सोचा इसे निकालना चाही और इसे निकाला मंदिल से लेकिन महांत जी ने सोचा कि इसको निकालें कैसे कोई लांचन हो आरोफ हो तब तो निकालें तो महांत जी ने एक दिन निश्चे किया बसो बैठ गए दरवाजे पे माला लेके और उस रास्टे से जितनी महिलाएं पर उस निकले तुम्हें पता है भक्तन क्या हुआ है अरे भक्तन नहीं ने भ혁राज पता हुआ भकतिन ने एक आदमी लख लिए आदमी लख लिए ऐसी बाते बड़ी जल्दी फैरते है आदमी लख लिए इसने पूरे मैं अल्ला पहले रहती थी अब मंदिर में रह लए ये माल खाती है कहां आप कुछ काम तो है नहीं बुद्धी बिगड़ गड़ गई होगी धखलिया होगा आदमी धखलिया पूरे गाउं में चर्चा होगा अब भक्तिन जहां से निकले से और तन देख के मुस्कुराएं और ठूकें क्या हम से क्या पोचते हो पोचो तुमने आदमी रखलिया है कोई और उससे तुमारे नाजाईज सम्मंद है आप तो काम गई कही भगवान कौन कह रहा था मांत जी अब मांत जी के नाम से जो चर्चा होई बड़े परेसान तो उस दिन भक्तिन मंदिर नहीं गई उस दिन भक्तिन मंदिर नहीं गई सीधे अपने गहोई समाज के वैश्यों के घर गई का मैंने जो विहारी जी को सौंप दिया है धन, संपत्ति में बापिस नहीं चाहते लेकिन महानती जी मुझे कलंक लगा रहे है आप लोग पंचायत करके मुझे निस कलंक बनाओ मैं अपना भीख भांग कर गुजर कर लूँगी मंदिर में नहीं रहूँगी वैश्यों ने सोचा कि नहीं हमारी समाज की बात है अब महानती जी ने देखा कि बड़ी भीड़ी चली आ रहे है कि आज कोई उत्सव भी नहीं कुछ नहीं इतनी भीड़काय को आ रही है अब पीछे देखा जो भक्तिन समझ गई यही लेकर आई सब को उत्तर देने के लिए तैयार हो गए लोग सलाय कर रहे थे अगर भक्तिन की गलती तो उसे मंदिर से निकाल देंगे और नहीं गलती तो महानती जी से कहेंगे कि आपको ऐसा नहीं कहना चाहिए पर जैसे ही आए लोगों ने कुछ कहते उसके पहले ही महानती जी ने कहा भोजन में नित्गरत उठा स्वकरसों लेते भगवान भोजन की समय अपने हाथ से घी उठा लेते भोजन में नित्गरत उठा स्वकरसों लेत भर भर देत या भगतन की थारी जी लोग समझे नहीं मंदिर में मेवा के पात्र सब रीते पड़े कैसे रहेगी बात बीते पर हमारी जी भोजन में घी उठा उठा के इसकी थाली में परस देते हैं मेवा के सब पात्र सब रीते पड़े हैं तो ये कहो के चोरी करती है पर आपने दूसरा कलंक लगाया मांत जी बोले ये चोर नहीं है पर जो दूसरा कलंक लगाया सो चोरी नहीं करती है सची इमानदार और या के भक्ति भावों पे हमहूं बलिहारी जी फिर आपने जो कलंक लगाया को उसने कोई आदमी रख लिया कोई पती रख लिया मांत जी बोले कैसे परतीत कैसे परतीत अब बिनीत जो करावें हम पती हैं बनाए या भक्तिन ने बिहारी जो इसने बिहारी जी को अपने बस में कर लिया वही इसके पीजे पीजे लगे फिरते तो हम क्या गलत कह रहें बिहारी जी हमारी सुनते नहीं उन्हीं से पूँचो उन्हों नों जिन्दगी पर गोपिया तारी है सो इस गोपी को का सहियो करने लगे लोग आये थे भक्तिन देव निकाल पर ठगे गए यही ठोर पे भयो और ही हाल सबके आँखों में आशु थे उन्होंने कहा कि भावा अब भक्तिन की चिंता आप न करें हमारे इतने परिवार हैं यह जिस परिवार में पहुंच जाएगी वहां के लोग इसे भोजन करा के अपने को धन्य मानेंगे जिसका भगवान से नाता हो यह जूटा कलंक ही सही नारव सजनी अनमनी भरव न नीर ससंक बड़े भाग ननलाल संक जूटो ही लगत कलंक ठीक हमाराज प्राम भक्तिन बोली अब मैं नहीं जाओंगे यहीं हूँ दोपहर को भोजन के लिए महंत जी आये लेकर मना कर दिया मेरा स्वास ठीकरी भोजन हाँ आप काहे को करेगी हमारा भोजन कल से तो तेरा सेठों के या बड़ों-बड़े सीठों के या निमंत्रन शाम को दूद लेकर आये नहीं पिया महंत जी अपने कमरे में रात्री के समय नीद नहीं आई भक्तिन रोती रही और तीन बज़े के बात रहा ने गिया जब सब सो रहे थे भगवान के मंदिर के सामने डिोड़ी पर सिर रखकर आंसु बहा कर उसने कहा नाथ को नाम कियो बदनाम मुझे बदनाम ये देते संसार के किसी आदमी का नाम लगाते नाथ को नाम कियो बदनाम बिरागन सोन विवाद बढ़ाँ और आपके हाथ से पाए परसाद कहा अब और के हाथ से पाऊ आपके हाथ से परसाद मिला अब क्या किसी के हाथ से पाना ऐसा कहकर भक्तिन ने जैसे ही अपना सिल रखा अचानक बला तीब्र प्रकाश हुआ गलगलाट के साथ मंदिर के पट खुल गए सभी लोग जागे क्या हुआ क्या हुआ महांत जी भी रोते रोते सब लोग सब ने देखा भक्तिन के प्राण भी हरी जी के चर्णों में लीन हो गएगे साथ चारों तरफ हला मचा करहराब नगर के लोग आए सब उसको लेकर गए वहाँ एक नदी है करहराब महुआर या कुछ महुआर नदी है उस नदी के किनारे उसका दाह संसकार हुआ वही उसकी समादी पनी मांद श्री रजवदास की जब तक उस मंदिर में लहे नियम था भगवान की आरती करने के बाद छट पर चले जाते और छट पर उस समादी की दिखाई देती थी छट पर से उस समादी की आरती उतारते थे आज भी वो करहरा गाओं है आज भी बिहारी जी का मंदिर है बगल में वो खंडहर है लेकिन भगवान की लीला ऐसे ही भगतों के साथ होती है निर्मल मन जनसो महिपावा वह और कुछ नहीं बनी साथू नहीं बनी स्वामी जी नहीं बनी महात्मा नहीं बनी वह तब राम ही की बनी बिहारी जी की बनी देह के माला तिलक देह के माला तिलक और छापन नहीं किसी काम के प्रेम भक्ती के बिना नहीं बिना प्रेम भग्पि के बिना नहीं नाच के मन भाएगा तोई परमपद पाईगा जो भजे हरी को सदा जो भजे हरी को सदा तोई परमपद पाईगा कोई परमपद पाईगा कोई परमपद पाईगा कोई परमपद पाईगा कोईड़ पाईगा कोईड़ पाईगा